चलिए so good morning good afternoon good evening to all of you so so आज का revision हम start करेंगे और आज की revision के topics होगे invoice अगर time मिला तो हम e-webill भी cover करेंगे और ये topics जो है वो आपके लिए बहुत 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 okay important है तो चलिए आज का tax invoice debit note और credit note ये topic रहेगा फटा फटा आपको मैं revise करके दे देता हो okay ये topic चल यहाँ पर द्यान से सुनना हर बात carefully सुनना और मैं आपको इतना guarantee देता हो कि tax invoice में अगर आपको notes पढ़ने में दिक्कत जाती होगी lengthy लगती होगी तो बस ये chart अभी जो मैं पढ़ा रहा हो उसके इसाब से अच्छे से वही rhythm में वही sequence में वही chronological order में आप ये chart पढ़ लेना साथ साथ में इसका questionnaire खतम कर देना आपके तो बस बहुत और क्या है आपके नव आजाते हैं यहां पर invoice तो invoice कैसे देना चाहिए तो invoice normal case और supply of goods की case में और supply of service की case में वैसे invoice की provision हमने time of supply ये topic में भी देखी थी ऑके पर दोनों के लिए invoice तो देखो goods में अब मैं पहले तो मैं यहां यह कर देता हूँ कि invoice की 4 situations government ने दी है government कहती है कि हमने business को analyze किया है और business को analyze करने के बाद हमें पता चला कि business के nature के इसाब से total 4 situations है और 4 situations में आपने किस तरह से invoice देना चाहिए पहली situation है normal case normally इंडिया के सारे supplier of services ने invoice कैसे देना चाहिए लेकिन continuous supply of goods होगा या continuous supply of services होगा तो वो situation में invoice देने का तरही का थोड़ा अलग होगा अगर अपरोल और return basis पे होगा तो वो situation में अलग होगा और अगर आपका service in between ही बंद हो गया होगा तो वो case में आओके यहाँ पे अलग होगा तो चलिए सबसे पहले invoice के case में आपके दिमाग में चार situations हा जानी चाहिए नॉर्मल, continuous और यहाँ पे sale on up roll और return basis और cessation of supply of services चलिए नॉर्मल केस में देख लेते हैं नॉर्मल केस में government क्या कहती है अगर कोई supplier of goods है क्योंकि यह आपको classification करना बहुत जरूरी होता है कि वो goods है यह service है और इसके लिए आपको schedule 2 और section 8 composite और mixed supplier यहां हम जरूरी देखेंगे तो अब यहां जो है नॉर्मल केस में वो क्या कहते है नॉर्मल केस में यहां पर यह कहते है कि issue of invoice on or before अगर देहन से देखेगा अगर नॉर्मल केस और goods है goods में दो टाइप के supply होते है एक goods में movement है और एक goods में movement नहीं है goods में movement मतलब क्या मतलब क्या कि मैं आपको goods deliver कर रहा हूँ either supplier move कर रहा है या recipient लेके जा रहा है अगर goods के movement goods में movement है तो on or before okay on or before the time of removal okay on or before at the time of removal for supply एक word add कर देना for supply for supply okay मतलब आपने tax invoice कब देना चाहिए तो जब आप remove कर रहे हो for supply धान रखना जब आप remove कर रहे हो for supply तब तक invoice देना चाहिए उसके पहले भी दे सकते हो for supply मतलब क्या मतलब अगर आप stock transfer stock transfer कर रहे हो समझे लो आपकी branch को भेज़ जो आपकी branch same state में है और stock transfer कर रहे हो आपको यह पता होगा कि अगर आपकी branch same state में और single registration में है तो वो case में tax invoice देने की जरुवत नहीं है वहाँ stock transfer चालान रूल 55 चालान बनता है तो वो क्या कह रहे है कि अगर आप remove कर रहे हो removal for supply होगा supply मतलब sale transfer barter action lease rental disposal होगा यह वर्ट मत भूलना removal for supply होगा उस वक्त आपको tax invoice देना पड़ेगा या उसके पहले भी आप दे सकते हो उसके बाद में in other case okay अब in other case मतलब की goods में moment नहीं है okay दहां से सुनिएगा goods के moment नहीं है मतलब as such बेचा जा रहा है मैंने class में benches का example दिया था कि भई मैंने hall जो है hall में benches पड़े थे और बाकी सब equipment थे तो कोई दूसरा classes वाल आया मैंने as such उसको दे दिया या कोई भी machine है जो moveable है पर fix है एक जगा और as such दूसरे को बेज दिया तो as such जिसमें moment नहीं है पर वो goods है moveable है पर हमने as such बेज दिया तो वो case में जब आप delivery देगे या made available करवाऊगे उस वक्त आपको यहां पर supply यहां tax invoice देना पड़ेगा उसके बाद में government ने एक छोटी सी amendment की और government ने एक power अपने पास रखी last time ही amendment हुई थी और यह amendment क्या government कुछ category specify कर सकती है in respect of supplies of goods or service specify category of services और supplies in respect of which tax invoice shall be issued within such time and in such manner as prescribed मतलब government ने यह जो है कि government यह कहते है कि government कुछ services या supply notify कर सकती है जिसमें invoice कब देना चाहिए यह government बताएगी subject to such condition and condition mentioned therein specify the category in respect of any other document deemed to be tax invoice and tax invoice may not be issued तो government ने तीन पावर अभी तक इसका notification नहीं आया है लेकिन government ने तीन पावर अपने पास रखी कि नॉर्मली तो supply जो है वो goods का यहाँ पे जब movement होगी और नहीं होगी लेकिन government ने ये तीन पावर अपने पास क्या रखी कि अगर कोई ऐसा नया ही supply है अजीबो गरीब supply हमारे सामने आ गया और यह जो अजीबो गरीब supply हमारे सामने आ गया और हमें समझ में आया कि जब goods मूँ होगा तब invoice देना पॉसिबल नहीं है तो उसका time में हम अलग तरीके से बता सकते हैं लेकिन अभी उसका notification नहीं है या फिर कि invoice के जगा दूसरा कोई document अगर बना सकते हो तो हम दूसरा document specify करेगे जैसे in case of movie movie की case में अगर cinematographic film होगी तो ticket ही आपका invoice बोला जाएगा तो ऐस तरह से कोई other document होगे तो other document को हम invoice कह देंगे या फिर हम कह देंगे कि चलो ये case में tax invoice देने की ज़रुवत नहीं है तो ये government ने power रखा है लेकिन अभी तक कोई notification नहीं दिया है ये तो supply of goods के case में हो what do you mean by supply of service service होगा तो आपने invoice कब देना चाहिए service होगा तो आपने invoice जो है और कि बहुत ही standard format है normally 30 days from the completion of service यानि honor before honor before मतलब पहले तो आप दे ही सकते हो यानि अगर आप आज service provide कर रहे हो तो आप पहले भी दे सकते हो during भी दे सकते हो लेकिन service complete होने के बाद आपको 30 दिन और available है और 30 दिन में आप कभी भी invoice दे सकते हो ठीक है देखो दोनों में क्या फरक है यहाँ पे remote तक invoice दे देना पड़ता है goods के case में service में आपको नहीं service में आपको 30 दिन मिलते है और completion पे नहीं तीस दिन भी extra मिलते है तब तक आप invoice कभी भी दे सकते हो उसके बाद में यहाँ पे लेकिन banking, financial institution, NBFC और insurance company होगी तो वो case में 45 days का time दिया गया है I repeat वो case में 45 days का time दिया गया है तो 30 days and 45 days लेकिन बेटा यहाँ पे और कि थर्ड वाला point जहां student ignore कर देते है यह मैं थोड़ा आपको बताना चाहोगा हो सकता है कि इसके उपर MCQ question पूछ ले क्या अगर insurance company होगी bank होगी, FI होगा, NBFC होगा telecom sector एड किया है या other notified person where service is provided to distinct person and a DDP मतलब क्या कि अगर insurance company bank या financial institution और एक्सेटरा अपने ही branch को service देती है जो separately registered है तो वो case में हर transaction पर 30 दिन में invoice देना possible नहीं है क्यों? क्योंकि banks में 1-1 के branch में बहुत सारे transactions होते example की तो रुपे SBI branch from Pune और SBI branch from Surat तो अब SBI, SBI दुनिया भर के transaction पूरे इंडिया में करती है branch to branch between DDP तो वो case में हर transaction पर invoice देना मतलब ये तो मर जाएगे विचारे क्योंकि SBI की तो 1000 से ज़्यादा branch से पूरे इंडिया में तो ये तो मर जाएगे विचारे तो ऐसे case में इनको invoice कब देना है when supplier record in the books of account और last day top quarter which is letter मतलब क्या? मतलब यह transaction पर invoice ना देते हुए अगर in branch transaction होगा तो वो case में जिस दिन books में entry करेंगे उस दिन अगर books में entry करेंगे उस दिन पर quarter end में और quarter end में सब settle कर देना पड़ेगा which is okay sorry which is later which is earlier मतलब क्या? generally एक example की तोर पर यहाँ पर inter branch transaction banking है, insurance है ये quarterly settle करते है मतलब समझे लो, okay पूने SBI ने सूरत SBI को service दिया तो ऐसे केस में जितने भी transaction पूने SBI to सूरत SBI होता है तो वो case में यह सारे transaction जो है, okay वो यहाँ quarter के end में settle करते है तो फिर ऐसे case में transaction wise within 30 days invoice देने की जरूरत नहीं है जो quarter के end में जिस दिन settle होगा उस दिन पूरा invoice एक साथ बना लिया तो भी चलेगा लेकिन अगर quarter के end में settle होने के पहले अगर book entry कर दिया जाए याने book entry पहले कर दी तो फिर book entry पे invoice जाएगा whichever is earlier तो यह जो clause है C clause है याद रखना क्योंकि यह कुछ sector को और के government ने यहाँ पे specially DDP transaction होगे तो वो sector के लिए इन्होंने quarter end या उसके पहले book entry which is earlier तो वहाँ से लिया जाएगा चली very good और के चलो फटाफट attendance लगाओ यह गलत बात है आप अगर यह revision कर रहे हो और यहाँ पे आप यह देख रहे हो और के चली उसके बाद में continuous supply of goods और continuous supply of service फटाफट मैं दो मेड़ बाद देखूगा सब की attendance देखनी चाहिए मेरे को जो भी देख रहे है continuous supply of goods और continuous supply of service इसकी definition मैंने चार्ट में नहीं लिये शायद वो definition आपने sticky note से attach कर देना definition जो book में से लिख के मैं अभी आपको explain कर देता हूँ पर definition जो है आपने attach कर देना continuous supply of goods या नहीं क्या continuous supply of goods मैं continuous or recurrent basis पे supply किया जा रहा है जहाँ recipient periodically payment कर रहा है जहाँ पहला point continuous और recurrent basis पे supply किया जा रहा है supply वो electricity हो या कोई liquid हो electricity gas और liquid कुछ भी हो तिसरा जिसमें periodical payment सामने वाला करने वाला है ये अगर supply होगा और इनी notified supply of the government उसे continuous supply बुला जाएगा simple word में जो goods का supply जैसे gas का supply है उसके बाद में मैंने दूदवाले का example दिया था कि दूदवाला आपको supply कर रहा है continuous basis पे कर रहा है उसके बाद में यहाँ पे कोई liquid product है वो supply कर रहा है तो जो भी यहाँ पे ओके चलो फड़ा फाट जो भी connected है मज़ा आएगा आपको region में अपनी येस लाइक करके attendance लगाओ लाइक करके attendance लगाओ तो continuous supply of goods होगा ओके तो यह situation में यहाँ पे invoice देने का तरीका अलग होगा तो continuous supply of goods मतलब जो continuous or recurrent basis पे supply किया जा रहा है इट में भी electricity इट में भी यहाँ पे through pipeline हो conductor और whatever the area mode आप use करें और इसमें important क्या है important recipient periodically payment कर रहा है यह इनी notified goods by service यहाँ पे तीन मैने का criteria नहीं है अगर continuous supply of service होगी तो वहाँ तीन मैने का criteria है अगर आपका contract तीन मैने से ज़्यादा होगा तो ही continuous supply of service कहा जाएगा goods case में ऐसा नहीं goods case में 5 दिन होगा, 10 दिन होगा, 20 दिन होगा तो भी वो continuous supply of goods कहा जाएगा यह इना बात तो ऐसे situation में अगर continuous supply of goods होगा तो इन्वाइज कहा होगा अब government यह मानती है कि अगर continuous supply of goods होगा तो removal पे invoice देना possible नहीं है क्योंकि जैसे gas, gas की pipeline है अगर ग्यास जा रहा है, कैसे remove decide करें अगर अगर रिमूल हुआ अभी invoice दो आरे वो तो continuous remove हो रहा है भई, उसमें invoice देना possible नहीं है, इसलिए उनके लिए separate criteria खा और उनके लिए क्या, okay criteria खा है कि दोनों contract के under में supply होना चाहिए, हाँ, एक word बड़ा important है कि दोनों contract के under में supply होना चाहिए तो ऐसे situation में, okay continuous supply of services में अगर आप successive statement या successive payment आप जैसे दूदवाला, दूदवाला monthly जो है, okay, आपको statement बना के देता है, okay या यहाँ पे newspaper वाला या फिर gas का, आपका monthly statement आता है, तो जिस दिन successive statement बन रहा है, या फिर successive payment, एक साथ payment आ रहा है whichever is earlier, whichever is earlier, okay तो यहाँ पे on or before आप इन्वाइस दे सकते हो, समझे लो आपका, okay, यहाँ पे दूदवाला, अगले मैने के पास तारीक तक आपको statement मना के देता है, तो वो पास तारीक या उसके पहले कभी भी tax invoice दे सकता है क्या रखना, supply of goods के case में successive statement और successive payment whichever is earlier, लिखना हो, तो लिखना हो, तो लिखना हो, तो लिखना हो, तब आप tax invoice दोगे, लेकिन service में क्या है, service में continuous supply of service तभी बोला जाएगी, अगर वो continuous और recurrent basis पे दिया, under contract दिया और period 3 months से जादा है और periodical payment है, और any service notified by the government definition लिख लेना भीटा, आपको काम आएगी यहां sticky notes लगा के, बाद में चार्ट में अगर print out लिया होगा तो, तो ऐसे situation में, वो case में, यहां continuous supply of service कही जाएगी, अब यहाँ पे next हम देखे तो continuous supply of service में इन्होंने invoice देने के तीन criteria रखे, come on यार, continuous supply of service के invoice देने के तीन criteria रखे है, पहला due date of payment ascertainable in a contract, due date of payment ascertainable, मतलब यह क्या है, यह यहाँ पे ऐसा है, कि समझ लो मेरा renting agreement हुआ, और rent agreement मेरा यहाँ पे, okay, 11 मेने का हुआ है, 11 मेने का rent agreement मतलब period जो है, तीन मेने से ज़्यादा है अगर period तीन मेने से ज़्यादा है, तो वो case में continuous supply of service बुला जाएगा, अब अब वो continuous supply of service बुला जाएगा, तो वो situation में मैंने contract में clear लिखा हुआ है कि हर मेने के 10 तारीक के अंदर, मेरा tenant, मेरा recipient payment करेगा, तो यह payment जो है, वो recipient है, अगर आपको situation में, as a landlord मुझे कब तक invoice देना पड़ेगा, तो ऐसे case में, दोस्तों, as a landlord मुझे invoice देना पड़ेगा, और वो invoice देना पड़ेगा, 10 तरीक है उसके पहले, on or before, और के 10, जो due date fix की है, तो such due date के पहले आपको वो invoice देना पड़ेगा, जैसे annual maintenance contract, के रो, annual maintenance हो, वो case में, यहाँ पे, उतने amount तक का invoice आपको due date के पहले issue कर देना पड़ेगा, अगर due date ascertainable होगी, अगर due date ascertainable नहीं होगी, जैसे example की तोर पे मैं कोई class ले रहा हूँ और class 6 मैंने का है, और 6 मैंने class कर ले दे वग, okay, student मेरे पास आया और उसने कहा की sir, okay मैं payment कैसे करूँ, मैंने खुद होकी कहा, तीन installment होगी, okay, मैंने periodical payment में ले रहा हूँ, as per the terms of contract, जिसमें मैं अपने invoice पे लिखूगा, कि आप तीन installment में pay करोगे, लेकिन installment की date fix नहीं किया, मतलब कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है, कि मैं installment की date fix कर रहा हूँ, कि देखो, अभी आपको आज देना है, फिर दो मैने बाद देना है, और date लिखकर दे दिया मैंने, कि आपको यहाँ पे इस date को देना है, लेकिन यह case में मैंने installment की date नहीं दिया, मैंने कहा कि देखो, portion wise लूगा, और due date क्या होगी, मुझे नहीं पता, तो अब due date नहीं, पर 6 मैंने के अंदर तीन installment लेना है, तो ऐसे situation में due date ascertainable नहीं होगी, I repeat, due date अगर ascertainable नहीं होगी, तो date of payment receipt, याने, जब-जब भी student मुझे payment लाके देगा, उस दिन या उसके पहले, मैं कभी भी tax invoice दे सकता हूँ, okay, date of payment या date of payment equals to date of payment by recipient, okay, यह लिख देना, date of payment, मतलब date of payment by recipient, यह आप लिख सकते हो, okay, यहाँ पे, और next, event fix in a contract, event fix in a contract मतलब क्या, कि मतलब यहाँ पे बहुस सी बार, जब continuous supply service होता है, तो payment event wise होता है, अब event wise कैसे होता है, जैसे ले लो construction service, okay, मैं construction service दे रहाँ, आपको पूरा building बान के दे रहाँ, अब building बान के दे रहाँ, इसमें due date fix नहीं है, पर मैंने event fix किये, event fix किये मतलब क्या, plinth पे इतना लोगा, first floor पे इतना लोगा, second floor पे इतना लोगा, third floor पे, जैसा जैसा मैं completion करूगा, उतना पैसा लोगा, तो plinth पे मैं 30% लोगा, first floor पे और 10% लोगा, second floor पे और 10% लोगा, तो अगर कोई continuous supply service दे रहा है, जैसा architecture service, construction service, और उसमें event fix किये होए, I repeat, उसमें क्या event fix किये होए, तो जिस दिन वो event complete हुआ, जैसे plinth complete हुई, और plinth पे मैंने कितना माँगा है 30%, तो मुझे 30% का invoice, okay, last job completion of event, जिस दिन plinth complete होगी उस दिन या उसके पहले, मुझे वो invoice issue करना पड़ेगा, दोस्तो exam के इस आपसे very very important इसके उपर case study आ सकती है और इस से related questions अच्छे से पढ़के जाना है, इस बार आपके exam मैं इसके उपर case study expect कर रहा हूँ, तो इस तरह से तीन event मैंने यहाँ पे दिये समझा होगा, तो कहिए yes yes, okay, mz, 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 मजा आ गया okay, यह speed से हमारा चलेगा तो आपका response मुझे समझेगा और दोस्तों, यहाँ पे जितने भी student connected है, okay, फटा फट अपनी attendance लगाओ, ऐसे मत करो, और अभी समझाओगा, तो like करो, फटा फट, औके और mz, mz, type करो very good, मजा आ गया okay, उसके बाद में यहाँ पे next हम बात करेंगे, good sent on return और approval basis, good sent on return और approval basis मतलब क्या, okay जैसा आप sale हो रहे है, sale हो रहे है तो example की तोर पे मैंने बहुत basic और day to day life का example अपने class में भी लिया था और मैं अभी भी लिया रहूँ, शायद आपने नहीं देखा होगा, लेकिन अभी, किसी ने बच्पन में जरूर देखा होगा, कि यहाँ पे okay, sale on approval or return basis में क्या होता है, sale on approval or return basis में यहाँ पे, जहाँ तक देखा जाए, तो एक example मैंने यह लिया था, जब मैं पढ़ाता था कि एक साड़ी वाला, आज भी हमारे घर पे आता है, okay, मेरा native place जो महराश्च्ण में अमरौत यह तो यहाँ पे आज भी मेरे घर पे आता है, okay, वो पूरे अपने रिक्षा में आता है, रिक्षा मतलब आटो रिक्षा में आता है, बीस साल से आ रहा है हमारे घर में, और वो सब साड़ी लेके आ रहा है, okay, यानि ऐसे सारी इसके गठे बान के आता था, फिर वो जो है, okay, घर में बैठ जाता था, घर की सारी लेडिज, एरे मेरी ममी, भाबी वगरे सब, okay, बुआ वगरे सब बैठ जाती थी उसके पास, वो सब को साड़ीया बता रहा है, जैसे आपने अमीर घराने में जुएलर्स वाले को देखा होगा, ऐसी मुवी में देखा होगा, कि जुएलर्स आगया, घर पे बता रहा है, okay, तो वो क्या है कि वो जब अपने वेराउस से, इवेंट को ध्यान रखना, अपने वेराउस से गुड्स को रीमू करता था, और गुड्स को रीमू करके घर पे आता था, और घर पे आकर वो सब को सारिया बता रहा है, अब वो सारिया बता रहा है, तो वो बाबी जी ये रख लो, आप ये अच्छे लगेगी, वो अच्छे लगेगी, अब मैं आज भी आग ओके दो मेने पहले की बात है जब मैं अपने घर पे गया तो मेरे वाइफ को भी बाबी जी अच्छे लगेगी भाईया को तुम इने बच्पन से देखा है अब भाईया मना नहीं करेगे तो अब वो क्या होता है कि वो बाबी जी अब ये रखो आप दे सेल हो रहा है बट अपरोल रिटन बेसिस मतलब अपरोल नहीं तो रिटन कर लोगा ऐसे केस में वो साड़ी वाला इन्वाइस कब बनाएगा तो वो साड़ी वाला इन्वाइस कब बनाएगा तो अब यहां यहां पर सारी कब मत देखो नालाय को वो देखो कि वो इवेंट क कि जब यहां पे कस्टमर से अप्रून मिल जाएगा अब के जब कस्टमर से अप्रून परूल मिल जाएगा औरके वो केस में उस दिन वो इन्वाइस बनाएगा आप कह लिखो कि विफोर और इड़े टाइम अफ सप्लार्ई फुक्टी फाइट और अपूर बार उस दिन या उसके पहले invoice बना सकते है या छे मैने के अंदर approval नहीं मिला from removal तो जिस दिन six month complete होगे उस दिन invoice बनाएगा लेकिन यह जो criteria only goods के case में applicable है यह service के case में applicable नहीं है okay only goods के case में applicable होगा उसके बाद में बैटा यहाँ पे session of supply of services session मतलब और क्या कभी कभी क्या होता है कि specialist service contract service contract in between बंद हो जाते हैं जैसे मैं अभी मेरे example लेता हूँ एक interior decorator था और मैंने अपने office के लिए उसको लगाया हमारा contract समझ लोग एक लाग रुपे का decide हुआ लेकिन उसने कुछ activity के गोगाँ आप देखा गार वह सही डूंक से नहीं कर रहा है और कि उसकी कुछ 20% अब कॉन्ट्रेक्ट तो एक यहां पर एक लाग रुपे का हो गया था पूरा लेकिन मैंने 20% सर्वीस पर 23 सीज कर दिया, मैंने का नहीं, आप तुझे नहीं करना है, अब वो इंटिरियर डेकॉरेटर को देखो, वो इंटिरियर डेकॉरेटर जो है, यहां पर, जहां तक देखा जाए, उसने 20 परसंट का सर्वीस कम्प्लीट कर दिया था, तो law क्या कहता है, law यह कहता है कि अगर किसी भी सर्वीस प्रोवाइडर की सर्वीस जो इन बिट्वीन सीज हो जाए, तो to that extent, यहांने जितना उसने सर्वीस दिया, कितना उसने सर्वीस दिया, 20 परसंट जो दिया है, अगर उसने 20 परसंट सर्वीस दिया है, at the time when services cease याने जिस दिन cease कर दी उसी दिन invoice देना पड़ेगा और वो invoice to the extent of supply made और कि जितना supply किया उतने supply तक invoice देना पड़ेगा तो चलिए दोस्तों यह हमने अलग-अलग situations देखी कि जहाँ invoice कैसे issue किया जा सकता और सारी situations मैंने इसमें cover कर ली आपके लिए एक homework sticky notes पे continuous supply of service और continuous supply of goods के यहाँ पे definition लिख लेना और यहाँ attach कर देना करोगे न homework बोलिए yes sir ओके चलिए अब यहाँ पे content of invoice and voucher भी मैं यह आपको कहूँ क्या content of invoice and voucher एक बार पढ़ लेना मतलब क्या आपके invoice में क्या होना चाहिए मैं सबके नहीं दे रहा हूँ पर यह जरू देख लेना कि भाई name address और GSTN supplier का होना चाहिए HSN उसके बाद मैं consecutive serial number series invoice number होने चाहिए date of issue होना चाहिए name and address और GSTN of recipient अगर recipient registered है B2B transaction है तो उसका भी GSTN चाहिए other details of unregistered recipient मतलब unregistered होगा तो at least उसकी भी details होनी चाहिए और यहाँ पर अगर amount 50,000 से जादा है यह मैं मेरे तरफ से बोल रहा हूँ amount 50,000 से जादा है तो उसका address भी और place of supply भी होना चाहिए HSN code, description of goods, quantity of goods total value, taxable value GST tax rate अलग से mention होना चाहिए amount of tax, place of supply भी होना चाहिए address of delivery अगर river charge होगा तो वहाँ पर एक option होना चाहिए river charge होगा तो river charge पर tick का option होना चाहिए इसका tax recipient देगा digital signature अगर required होगी तो वो nature of document, quick QR code QR code भी यहाँ पर especially invoice के case में QR code compulsory है और अगर आपका 500 करोड से ज़्यादा turn or होगा तो वो situation में unregistered को supply किया तो QR code और के यहाँ पर जरूरी है उसके बारे में आगे पड़ेंगे next very very important इसके उपर आपको question आ सकता है और वो question क्या आएगा okay conspiracy case से जहाँ tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा very very important exam में इसके उपर question आएगा एक बार फिर से conspiracy case से जहाँ tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा okay तो issue of tax invoice अगर आपका per transaction I repeat आपका per transaction value less than 200 होगा अगर आपका per transaction value less than 200 होगा और supply B2B होगा supply B2B होगा तो वो case में invoice तो देना पड़ेगा मतलब B2B के case में invoice देना पड़ेगा क्यों ना आपका transaction 150 रुपे का होगा जैसे मेरी company मेरे company कोई stationery shop गई और मैंने का पेन देना पेन 50 रुपे का हुआ तो वो जो पेन 50 रुपे का होगा लेकिन मैंने का नहीं भई मुझे company के नाम पे बिल चाहिए तो वो 50 रुपे का क्यों ना पेन होगा वो company के नाम पे बिल होगा तो उसे मुझे GST देना पड़ेगा transaction less than 200 होगा लेकिन यहाँ पे B2C होगा तो वो केस में यह देखो multiplex होगा तो multiplex में tax invoice देना पड़ेगा और आपका tax invoice ticket ही माना जाएगा अगर multiplex screen होगी तो अगर recipient tax invoice मांगता है B2C के के केस में तो वो केस में देना पड़ेगा बस एक ही ऐसी केस है एक ही ऐसी केस है यहाँ पे कि अगर अगर यहाँ यहने अगर आप यह लिखो के देखो अगर invoice value less than 200 है और आप यह supply कर रहे हो तो आपने tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा tax invoice नहीं भी दिया चलेगा पर इसके तीन exceptions है exception तीन पहला अगर B2B transaction होगा तो देना पड़ेगा multiplex होगा तो देना पड़ेगा recipient tax invoice चाहता होगा तो देना पड़ेगा even in case of B2C transaction तो आप पहली line लिखोगी कि value less than 200 होगा तो invoice देने की ज़रूरत नहीं है tax invoice देने की ज़रूरत नहीं है लेकिन तीन exceptions है उसके बाद में अगर आपने tax invoice नहीं दिया होगा क्योंकि transaction छोटे छोटे बच्चा चॉकलेट मांगने आ गया बच्चा स्टेक्शन भी मांगने आ गया B2C transaction है और वो यहाँ tax invoice नहीं मांग रहा है तो फिर अगर आपने tax invoice नहीं दिया होगा तो at the end of the day यह बहुत important statement है at the end of the day आपको उसका एक consolidated पूरे दीन का जितने भी आपने छोटे छोटे transaction किये B2C और उसमें आपने tax invoice नहीं दिये तो at the end of the day आपको एक complete invoice बनाके रखना पड़ेगा for the purpose of audit समझ लो मैंने सुबह 20 रुपे की चॉकलेट बेची सारे transaction की total का एक consolidated invoice आपको बनाके रखना पड़ेगा तो यह important provision है अगर value 200 अगर value 200 है उससे जाता है तो फिर तो आपको B2B हो या B2C हो आपको invoice बनाना पड़ेगा तो इस तरह से हमने tax invoice के concept देखे और कि goods के case में service के case में 200 रुपे से कम होगा तो वो भी देख लिया चलो आजाईए manner of issuing tax invoice आप tax invoice कैसे दोगे तो आप tax invoice जो दोगे यह triplicate copy में दोगे generally supply of goods होगा सुनिए supply of goods होगा तो आप tax invoice की 3 copy बनाओगे service होगा तो आप tax invoice की 2 copy बनाओगे और tax invoice की सारी detail GSTR 1 में GSTR 1 में देना पड़ेगा लेकिन कुछ case में invoice कुछ case में invoice आपको बनाना पड़ेगा और उसमें invoice reference number देना पड़ेगा अगर आप invoice बनाते हो तो फिर यह copies की जर्वत नहीं है invoice concept क्या है थोड़ा मैं आपको यह समझा दू हाँ invoice concept क्या है थोड़ा मैं आपको यह procedure से समझा देता हूँ invoice जो है अब आपके आपका आप खुद नहीं बनाऊगे example की तौर पर यह procedure दिए easily समझने के लिए supplier है और recipient है और आप invoice के notified category में आते हो invoice के notified category में आते हो ठीक है sorry बटा तो ऐसे case में आपको invoice के registration पोर्टल पे जाके क्योंकि ऐसे invoice के registration पोर्टल बनाके रखे जिसको IRP कहता है यह पोर्टल पे जाके invoice बनाना पड़ेगा आपको सारी details यहाँ पे schema आता है तो आपको सारी details including transport detail भी दे दो आपको यहाँ पे वो schema में आपको complete करनी पड़ेगी आपको Excel अपलोड करनी पड़ेगी schema में complete करनी पड़ेगी और वो सारी details complete करने के बाद यहाँ पे आपका invoice validation होगा QR code होगा IRN invoice reference number जो 64 character का होगा QR code वो generate होगा वो generate होने के बाद आपको invoice की PDF copy आजाएगी मतलब आप invoice नहीं बना रहे हो आप invoice portal पे जाके invoice बना रहे हो और वो जो invoice की PDF copy आगई वो आपने recipient को issue किया तो भी चलेगा इसका फाइदा क्या होगा अगर आप invoice बना रहे हो यह नीचे वाले page पे दिख जाएगा आपको नीचे वाले page पे लिया है अगर आप invoice मना रहे हो अगर आप invoice बना रहे हो तो यह situation में यहाँ पे आपने जो भी information दी उस information के base पे आपका GSTN portal GSTN portal अलग है invoice का portal अलग है e-way bill का portal अलग है यह तीन portal अलग है invoice आपके IRP पे आपने generate किया पर यह जो IRP portal है यह data जो उसने capture किया वो GSTN portal पे भेज़ देगा वो e-way bill portal पे भेज़ देगा GSTN portal पे जैसी भेज़ देगा आपका GSTR1 आपको अलग से बनाने की जरुवत नहीं है वो auto update हो जाएगा और यह अच्छी बात है और e-way bill की भी information जो है वो auto update हो जाएगी तो यह e-invoice के फाइदे भी है चलो आते है e-invoice पे तो अगर आप e-invoice देखते हो तो e-invoice में meaning e-invoice essentially involved reporting details specified GST document to a government मतलब government portal पे यहाँ पे specified document की reporting करना specified document मतलब आपको तो e-invoice उसके बाद में debit note and credit note तो यह सारे document की यहाँ पे e-way bill portal पे reporting करना and obtained यहाँ पे reference number और e-invoice reference number इसको e-invoice का जाएगा applicability तो applicability अगर आप देखोगे तो all registered businesses मतलब आप registered person होगे और आपका aggregate turnover based on PAN in any preceding financial year from 17, 18 and onwards more than 10 crores मतलब 2017, 18 में या 18, 19 में 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 23 किसी भी financial year में आपने 10 crores से जादा और यहाँ पे aggregate turnover किया होगा तो वो situation में यहाँ पे आपको e-invoice बनाना mandatory हो गया है यह पेटा यह optional नहीं है और यह अप mandatory हो गया है अगर आपका turnover अगर आपका turnover 10 crores करता है पुरानी provision यहाँ पे 20 crores की थी अब अभी current जो provision है यह 10 crores की provision आपको applicable है उसके बाद बेटा यहाँ पे e-invoice पे आपको 64 character का IRN जनरेट करना पड़ेगा any invoice without IRN IRN और आपने वो limit जो cross कर दी और वो cross करने के बाग मतलब देखो इस प्रिवियस year नहीं देखना है अगर जैसा अब ही आपका year है समय लो example हो कि आपका current year है 23-24 तो 23-24 में अगर invoice जरूरी है क्या तो आपको क्या देखना है आपको यह देखना है कि मैंने 17-18 में 18-19 में 19-20, 20-21, 21-22, 22-23 कोई भी financial year में अगर मैंने 20 यहाँ पे यह जो limit है यह जो notified limit है और यह notified limit मैंने cross कर दी होगी किसी भी year में और पिछले 5-6 साल में तो मुझे invoice यह साल compulsory हो जाएगा और मुझे IRN generate करना पड़ेगा और यह limit अब update कर दो क्योंकि आपके attempt को यह limit applicable है अगर पुरानी limit होगी तो scratch कर देना और आपके attempt को अब यह नई limit applicable है और यह limit आप update कर दीजिएगा देख रहे हो कितने limit है yes और no चलिए उसके बाद में यहाँ पर ओके next में कहोगा document covered in invoice मतलब आपको invoice portal पर क्या आप invoice update कर सकते हो credit note debit note भी आपको update करना पड़ेगा अगर आपका turn or aggregate turn or notified limit से जादा है e invoice आपको स्रीफ B2B के case में बनाने पड़ते है सुनिये दहान से e invoice आपको स्रीफ B2B के case में बनाने पड़ते है B2C transaction में invoice बनाने की जरूरत नहीं है या for export होगा for the purpose of export registered person होगा export भी होगा तो आपको invoice बनाने पड़ेंगे B2B और export non requirement of invoice very important कहा invoice जरूरत नहीं है B2C के transaction में invoice जरूरत नहीं है अगर ISD invoice issued by input service distributor यह concept जो है final level पे detail में है अगर invoice issued by ISD होगा तो आपको invoice बनाने की जरूरत नहीं है import of goods के bill of entry के case में आपको invoice बनाने की जरूरत नहीं है पर export के case में आपको बनाना पड़ेगा उसके बाद में e invoice in case of reverse charge ध्यान से सुनिएगा reverse charge के case में अगर 94 का reverse charge है तो 93 का reverse charge है what you read में भी आपको reverse charge में अगर देखो reverse charge में recipient को invoice बनाने पड़ते है कुछ case में recipient self-invoising system होता है तो reverse charge में e invoice बनेगा लेकिन import of service import of service होगी तो नहीं बाकी सारे reverse charge में आपका e invoice बनेगा done उसके बाद में exemption from e invoice okay e invoice किसको किसको लागू नहीं होगा और कि ये भी important पढ़के जाना ये भी important पढ़के जाना तो e invoice कब-कब लागू होगा तो e invoice government department local authority special economic sorry इन लोगों को exemption है from e invoice को और government department local authority ये invoice नहीं बनाएगे special economic zone insurance company, banking company, fi, nbfc ये invoice नहीं बनाएगे okay gta e invoice नहीं बनाएगा okay उसके बाद में passenger transport service में buses वगरे जो ticket होगे वो e invoice नहीं बनाएगे और cinematographic film में जो आपको ticket मिलती है वो e invoice नहीं बनाएगे इनको e invoice लागो नहीं होगा बस बेटा इतना अच्छे से पढ़के जाना e invoice का मैंने सब कुछ इसमें cover कर लिया है इसके बाहर आपको question नहीं आएगा then मैं पूरा e invoice के बाहरे में पढ़ा रहा हूँ invoice normal 200 रुपए का उसके बाद में copies उसके बाद में e invoice concept और एक बात के दू e invoice अगर आप generate कर रहे हो portal के थूँ तो आपको triplicate या duplicate copy नहीं बनानी पढ़ेगी अब revise invoice okay revise tax invoice कह है revise tax invoice मैं आपको बता दू कि if you liable for registration मतलब समझे लो आज आपका aggregate turn और जो है 10 लाग 20 लाग या 40 लाग cross हो गया है और 10 लाग 20 लाग आपका aggregate turn और cross होने के बाद you are liable for registration या फिस section 24 में आप mandatory registration में आगे mandatory registration में मतलब आपने interstate outwards supply कर दिया आपने यहाँ पे CTP, NITP या river charge whatever it में भी तो आपने mandatory registration में आगे तो वो case में आज अगर आप liable होते हो तो law क्या कहता है law यह कहता है कि 30 दिन में आपने apply कर देना चाहिए और जब आप apply करोगी उसके बाद RC आएगी तो देखो आज मैं liable हो गया मतलब आज से मेरे को GST liability आजाएगी मतलब क्या मतलब आज से मुझे customer को GST pass on करना पड़ेगा लेकिन मैं apply करोगा apply करने के बाद RC आएगी तो RC आने के बाद ही मैं invoice दे सकता हो तो ऐसे situation में जिस दिन मैं liable हुआ जिस दिन मैं liable हुआ वहाँ से जब तक मेरी RC नहीं आती है तो वो period में tax invoice दे नहीं सकता क्यों नहीं दे सकता tax invoice क्यों क्यों कि वो period में मेरे पास GST नहीं है मेरे GST नमबर नहीं है तो वो period में ध्यान से सुनियेगा ध्यान सुनियेगा वो period में मैं अपने normal जो invoice है वो दे सकता हो लेकिन जैसे ही मेरी RC आ गई जैसे ही मेरी RC आ गई तो इस पिरेड के B2B invoices, I repeat, B2B invoices, each invoice मुझे, okay, RC आने के बाद, उसके आगे एक मेने में, ये पुराने invoice, जब से मैं लाइबल हुआ, ये पुराने invoice जो है, आपको, okay, revise करके देने पढ़ेंगे, जब भी revise concept, revise invoice का short note पूछा, तो ये simply मत लिखना कि, just invoice revise कर दिया, तो उसे revise invoice बलेंगे, और कि उसे, revise invoice बलेंगे, ऐसा नहीं है, revise invoice मतलब क्या, कि जिस दिन RC आई, तो ये, जब मैं लाइबल हुआ, वहा से RC तक के invoice मुझे आगे के एक मेने में, आगे के एक मेने में, ये सारे invoice customer को, यहाँ पे revise कर के देने पढ़ेंगे, तो द within one month from the date of issuance of RC, consolidated revised tax invoice, registered person में issue consolidated revised tax invoice, in respect of all taxable supply, made to a recipient who is not registered, who is not registered, मतलब क्या कि जो B2C transaction है, B2C transaction के case में, वो consolidated invoice issue कर सकता है, और in case of interest rate supply, where value of supply does not exceeds 2,50,000 to an unregistered person, तो रचाट में इसको अच्छे समझते है, revise chart में अच्छे समझते है, revise chart में अच्छे समझते है, revise tax invoice, अगर transaction B2B है, वो intra हो या inter हो, come on, अगर transaction B2B है और वो intra हो या inter हो, okay, आपको हर invoice, जो वो period का है, जब से आप liable 3, till the RC, हर invoice आपको revise करके देना है, इस invoice revise करके देना है, B2C होगा, तो B2C होगा, अगर आपने unregistered को दिया होगा, intra state होगा, तो हर invoice revise करने की जरुबत नह है, उस period में आपने जितने भी, okay, sale किया होगा, कब से, जब आप liable होए, till GST, उस period का consolidated invoice भी बनाया तो भी चलेगा, okay, मतलब सारे transaction का, समझे लो, okay, 12% rate वाला, जितने भी goods बेचे उसका एक invoice, उसके बाद में, okay, 5% वाला, जितने भी goods बेचे उसके invoice, तो आपने consolidated revise बनाया भी चलेगा, ठीक है, लेकिन अगर आपने B2C transaction किया होगा, तो वो case में interstate किया होगा, तो supply up to 2.5 lakhs होगा interstate में, तो वो case में consolidated tax invoice चलते हैं, लेकिन आपकी supply की value, अगर 2.5 lakhs से ज़्यादा होगी, कोई particular state में, okay, कोई particular state में, जैसे मैंने गुजरात में बेचा माल, और गु 2.5 के ज़्यादा है, तो फिर मुझे each invoice revise करना पड़ेगा, क्योंकि उस invoice की value 5 lakhs से ज़्यादा है, okay, RC मतलब registration certificate ना लाएक हो, okay, revision कर रहे हो आप, वो भी rapid revision कर रहे हो, okay, next बेटा, bill of supply, यह आपने देख लिया revise invoice, exam के लिए important, इस पे exam में question आ सकता है, revise invoice पे, okay, बेटा, registration, invoice and return, यह chapter के marks मत छोड़ना, बहुत easy chapter है, और अभी आप मेरे साथ revise कर रहे हो, अच्छे समझ में आ रहा है, मुझे बताइए, अच्छे समझ में आ रहा है, yes or no, बो अच्छे समझ में आ रहा है, yes or no, सभी मेरे साथ invoice हो जाए, okay, yes sir, बहुत अच्छे समझ में आ रहा है, और क्या, नालाय को attendance नि लगाई, attendance लगाओ जो भी connected है, like करके, very good, चली, अब बील of supply, यह भी important, बील of supply कब देना पड़ता है, यह भी important, ठीक है, एक होता है tax invoice, और एक होता है bill of supply, bill of supply आपको तीन cases में देना है, okay, अगर आपका supply exempt है, exempt includes neal rate, अगर आपका supply exempt है, या नील rate है, goods or service का, तो वहाँ bill of supply देना है, अगर आप composition scheme में है, अगर आप composition scheme में है, तो वहाँ आपको bill of supply देना है, ख्याल रहे, ऐसा supply जिसमें GST नहीं लगाना है, exempt या composition scheme, तो वह bill of supply देना है, अब क्या student या mistake क्या करते है, student यह सूचते हैं, एक ब position scheme में नहीं, bill of supply, आपका अगर exam supply भी होगा, तो भी आपको bill of supply देना है, उसके बाद में export invoice, उसके बारे में भी देख लेते हैं, अगर आप export करते हो, तो export के case में आपको दो चीजे लिखनी पड़ती है, और वो कौन सी दो चीजे लिखनी पड़ती है, supply means for export, supply to SEZ, supply to SEZ developer, या authorized operation, मतलब आपको आपको ऐसा invoice पर लिखना पड़ता है, कि यह supply export के लिए, या SCZ के लिए, SCZ developer के लिए, on payment of integrated tax, आप उसके बार IGST दे रहे हो, या फिर यह जो supply करे हो, under bond, अपको आपको under bond या letter of undertaking देना पड़ता है, अगर यहाँ पर CA final के student देख रहे होगे, तो यह with payment of IGST और with bond, हमने बहुत डिटेल में देखा था, under IGST Act, इंटर में IGST Act नहीं है, पर final level पर IGST Act जो है, उसमें हमने यहाँ पर बहुत डिटेल में देखा है इस बाग को, yes or no, clear, उसके बाद में कुछ additional detail आपको export invoice में देनी पड़ती है, जैसे name and address of recipient, क्योंकि वो other country का है, address of delivery, name of country कौन से country में जा रहा है, वो आपको यहाँ पर details देनी पड़ती है, अब last वाला part भी MCQ question में आ सकता है, और last वाला part के MCQ question में आएगा, कि अगर बंदा taxable और exam दोनों supply कर रहा है, जैसे मेरी किराना शॉप है, किराना शॉप में आपने 50 items लिए मेरे से, या आप बीग बाज़ार में आए, और बीग बाज़ार से आपने 50 items लिए, अब इसमें कुछ items जो है, वो exempt है, कुछ taxable है, तो क्या मैं exempt के अलग बनाओ, taxable के अलग बनाओ, क्यों क्योंकि exempt को bill of supply देना पड़ता है, और taxable को tax invoice देना पड़ता है, तो क्या मैं अलग अलग बनाओ, नहीं आपको title देना पड़ेगा, invoice can bill of supply, ठिक है, ख़ेता है, तो यह देखा हमने invoice से related सारे concept, एक ही page में, नौर्मली invoice कaysə देना चाहिए, 200 का invoice कैसा हması हूना चाहिए, invoice कैसे होना चाहिए, revision invoice कैसे होना चाहिए, bill of supply कैसे होना चाहिए, export invoice कैसे होना चाहिए, combined exempt taxable होगा, तो आपक यार मैंने सब तो cover कर लिया यहाँ पर देखो फड़ा-फड़ यहाँ पर अब नीचे आजाओ E-Invoice, E-Invoice की process हमने देखी, अब HSN, HSN एक code होता है, जो goods को दिया जाता है, HSN code, तो यहाँ पर अब यह देख लो, HSN code आपको अपने इन्वाइस में कब देना पड़ता है, important, इसके पर MCQ question आ सकता है, HSN code आपको इन्वाइस में कब देना पड़ता है, ठीक है यह देखो, अगर आपका supply B2C होगा और B2B होगा, तो अगर आपका supply B2B होगा, तो आपको mandatory to mention HSN invoice, invoice में HSN देना ही पड़ेगा, अब mandatory होगा है, अगर transaction B2B होगा, तो आपको HSN देना ही पड़ेगा अब इसमें भी क्या है, इफ aggregate turnor और preceding financial year up to 5 UCR होगा, तो 4 digit का HSN देना है और अगर aggregate turnor आपका preceding financial year में more than 5 UCR होगा, तो आपको 6 digit का HSN देना है 6 digit का HSN देना है, clear, yes or no, पहली बात तो, अगर transaction B2B होगा, तो आपको HSN अब invoice में mention करना ही पड़ेगा, वो product code होता है बस 4 digit का देना है, या 6 digit का देना है, तो यहाँ आपको, आपका aggregate turnor preceding financial year में क्या है, उसके base पर transaction B2C होगा, if aggregate turnor of supply in preceding financial year is up to 5 UCR, तो HSN देने की जरुवत नहीं है, पर more than 5 UCR होगा, पिछले साल में आपका aggregate turnor, तो आपको, okay एक मिनट, यहाँ गरबड होगी बाता यहाँ पर need to mention HSN of 6 digit, यहाँ ऐसा चियो no need, if aggregate turnor of preceding financial year is more than 5 UCR, need to mention HSN of 6 digit, ठीक है, 6 digit का हुआ, गलती से no आया है, वो scratch कर देना, okay, तो यह case में हमने HSN देखा, QR code, अब QR code देखिएगा, okay, यहाँ पर invoice में, देखोए, invoice में HSN कब चाहिए, product code के चाहिए हमने देख लिया, अब invoice में QR code कैसे compulsory है, अगर आपका transaction B2B होगा, अगर आपका transaction B2B होगा, aggregate turnor of any preceding financial year is 17, 18, up to, up to कितना 20 CR, मतलब, यह connect किया invoice के साथ, अगर आपका invoice है, तो QR code की भीना invoice बनता ही नहीं है, okay, तो अगर, अब invoice का compulsory है, जब इस notified limit से जादा आपका turnor होगा, अगर आपका turnor, और इस notified limit से कम होगा, तो आपको QR code जनरेट करना mandatory नहीं है, क्यों, क्योंकि आप इस invoice में नहीं आते हो, लेकिन अगर आपका 17, 18 से लेके, okay, aggregate turnor of preceding financial year from 17, 18, यहाँ पर भी चाहिए word from 17, 18, आपका 17, 18 से लेके, इस limit से जादा, इस limit से जादा, अगर आपका turnor होगा, तो वो situation में, यहाँ पर, देख लेजीगा, इस limit से जादा turnor होगा, तो वो situation में, आपको जो है, यहाँ पर QR code जनरेट करना पड़ेगा, okay, क्यों, क्योंकि e invoice compulsory हो जाता है, 20 करोड पर, 20 करोड पर e invoice अगर compulsory होता है, तो आपको यहाँ पर जनरेट करना पड़ेगा, क्या, hsn, sorry, hsn नहीं, qr code, अगर transaction आपका b2c होगा, यहने कुछ नहीं, simple way में बता दो क्या, अगर आप e invoice के provision में आते हो, तो qr code चाहिए, b2b के case में, अगर e invoice के provision में नहीं आते हो, तो qr code नहीं चाहिए, अगर transaction b2c होगा, mandatorily to mention qr code, यहाँ पर qr code कर देना, mandatorily to mention qr code, औके और यहाँ पर, ख्याल रहे, from 1718 बोल रहो, मतलब 1718 या कोई भी उसके बाद, कोई भी financial year में, आपने लिमिट क्रॉस कर दी, और from बोलाए बेटा, only थोड़ी बोलाए 1718, और कि यहाँ पर qr code कर देना, mandatorily to mention qr code, अगर b2c होगा, aggregate turnor of any, any preceding financial year from 1718, अब टू 500 CR होगा, तो qr code देने की जरुद नहीं, अगर transaction b2c होगा, अगर transaction b2c होगा, और आपका 500, यह exceed होता है, और के 500 करोर्स तो आपको फिर qr code generate करने पढ़ेगे, तो यह आप hsn और qr code के transaction carefully पढ़के जाना, और के mcq question आ सकता है, चलो, वाउचर, वाउचर में आ जाते हैं, यहाँ पर वाउचर में आ जाते हैं, अब देखो, हमारे invoice के related, सारी चीज़े हो गिया, यह पूरा invoice था, tax invoice, अलग-अलग type के invoice is, invoice कैसे generate होगा, invoice में hsn कैसे होगा, invoice में qr code कर अब होगा, यह सब कुछ हमने देख लिया, ठीक है, यह सब कुछ हमने देख लिया, आपके chart में 50 होगा, तो 20 कर देना, अब भी बार-बार मत पुछ हो याँ, आपके chart में 50 होगा, तो यह 20 CR कर देना, यह invoice अब 50 पे नहीं, 20 पे हो गया, आपके attempt के लिए, ठीक है, तो 50 होगा, तो 20 कर देना इसको, ठीक है, चलिए, अब आते हैं वाउचर स्पे, वाउचर भी एक फॉर्मेलिटी है, जो GST में दी गही है, तीन टाइप के आपके वाउचर होते हैं, तीनों भी बहुत important है, question आ सकता है, तीनों भी बहुत important है, question आ सकता है, पहला लेता हूँ आपका, receive voucher, receive voucher मतलब advance, देखें, जब आपको advance मिलता है, तो वो supply माना जाता है, और time of supply के इसाब से, अगर आपको advance goods का मिलता है, तो GST देने की जरुवत नहीं है, क्योंकि notification 66 by 2017 आ जाता है, और notification 66 by 2017 केता है, कि अगर supply of goods है, तो advance पे GST नहीं देना पड़ेगा, invoice पे ही देना पड़ेगा, या last date of invoice पे ही देना पड़ेगा, इवन्दो advance पे GST नहीं होगा, लेकिन आपको goods का advance मिले, या service का advance मिले, आपको उसका एक covering document देना पड़ता है, as per GST law, और वो covering document आपको देना पड़ता है, क्या बेटा, तो वो है receive voucher, दूसरी बात service है, तो service पे तो advance पे भी GST आता है, तो उसका covering voucher होना ही जरूरी है, तो in simple word, goods हो या service हो, आपको receive voucher देने पड़ेंगे, और advance, ये specially जब advance मिलता है, और के वो advance के case में देने पड़ते है, now, very very important, इसके ओपर again MCQ question आ सकता है, क्या, अगर जब आपको advance मिल रहा है, और rate of tax, nature of supply is not determinable, समझ लो, किसी की आप शादी है, और मेरी किराना शॉप है, और मेरी किराना शॉप है, उसने मेरे पास आया कि सर हमारे आप एक event है, शादी है, आपके यहां से पांच लाग का माल खरीदना है, मैंने का अच्छी बात है, पांच लाग का माल वो खरीदने वाला है, उसने का कि यार मेरे हां से दो-तिन बंदे आएंगे, उनको रोखना मत, वो जो भी जर१त का माल और उसने मेरे को तीन लाग का advance दे दिया, अब वो 3 लाग लेकिन वो जो है मेरे हाँ से कोई 1-2 एटम नहीं ले जाने वाला है मेरे हाँ से 10 एटम लेके जाने वाला है 10 एटम में अलग-अलग rate के है कोई यहाँ पर 5% है कोई 12% है लेकिन उसने मुझे एक लंसम advance दे दिया अब चलो यह goods का इसले GST नहीं आएगा सर्विस का ले देता है तो मेरी catering service है प्लस मैं शादी के लिए utensils भी और अलग-अलग equipment रेंड पर देता हो तो अब क्या हुआ कि अब मैं catering भी देता हो utensil भी रेंड पर देता हो decoration service भी देता हो okay तो उसने मेरे 5 लाग रुपे 5 लाग रुपे का contract है उसमें से 2 लाग रुपे मुझे दे दिये पर ये 2 लाग रुपे में catering का क्या decoration का क्या इसका क्या मुझे नहीं पता कि किसका कितना दिया लंसम 2 लाग रुपे दे दिये तो जब आपको advance मिलता है और advance में आप multiple services दे रहे हो okay multiple goods दे रहे हो पर goods के case में advance का importance ही नहीं है क्योंकि TOS आता नहीं इसलिए में goods का example लेके कोई फाइदा भी नहीं है मैं example जो लूगा तो बेटा यहाँ पे service कही लूगा okay example लूगा तो service कही लूगा तो अब ऐसे situation में यहाँ पे service जो है मैं service okay multiple service दे रहा हो और advance limits हमाया है मुझे नहीं पता कि क्या rate लगा हो क्योंकि अलग-अलग rate है मुझे नहीं पता यहाँ पे कि मेरा nature क्या होगा मेरा nature of supply है intra होगा या interstate होगा कुछ भी नहीं पता तो law क्या कहता है जब आपको कुछ नहीं पता तो हम आएंगे वो कहते है कि अगर rate नहीं पता advance मिला और कौन सा rate लगाना नहीं पता तो आप flat 18% से advance पर tax लगा दो flat 18% से बात कतम और आपको nature नहीं पता तो सबको interstate बोल दो सबको interstate बोल दो इसमें undue hardship होती है कैसे होती है मैं उसके लिए discuss नहीं करूँगा बस आप दो line याद रखना जब भी advance मिल रहा है rate नहीं पता तो flat 18% से लगा दो और अगर nature नहीं पता तो आप interstate उसको treat कर दो that's all ये था regarding to receive voucher second आपको सवाल आता है refund voucher ये refund voucher concept very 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 important for exam भई पहले में diagram में समझा देता हूँ पहले में diagram में समझा देता हूँ कि supplier है और recipient है supplier को advance मिला step number one उसको advance मिला advance का उसने receive voucher दिया step number two लेकिन advance मिला receive voucher भी दिया लेकिन भई मेरी batch है मैंने batch announce किया मुझे एक लाख रुपे fees advance में मिल गई plus GST एक लाख राजार रुपे मिल गया अब service है और service है advance मिला है मुझे तो ये advance का मुझे tax government को देना पड़ता है ये advance का tax मुझे government को देना पड़ता है ठीक है पर ना मैंने supply किया ना मैंने invoice दिया मतलब मेरा batch cancel हो गया supply भी नहीं किया invoice भी नहीं दिया receive voucher दिया है और मेरा contract cancel हो जाता है तो government कहती है कि supplier जब पैसा student को वापस करेगा तो उसका एक refund voucher बनाएगा और refund voucher में जो उसने fees ली एक लाख अट्राजार रुपे वो पूरा refund करके उसका voucher बनाएगा इसका फाइदा क्या इसका फाइदा है कि refund voucher जो मन्त में आपने बनाया वो मन्त में जो अल्रेडी एडवांस पे GST दिया होगा वो GST का आपको adjustment मिल जाता है in the month of refund voucher मतलब refund voucher के case में sorry adjustment मतलब आपको refund voucher का उतना credit आपको refund दे दिया जाता है GST का credit भी नहीं सीधा सीधा आपको refund दे दिया जाता है refund voucher का आपको government refund दे देती है क्योंकि आपने advance पे GST दिया हुआ एक बार फिर से advance मिला मैंने उसको receipt voucher दिया supply cancel हो गया supply cancel हो गया और invoice भी यहाँ पे नहीं दिया गया तो उसका refund voucher बनेगा और refund voucher दे के मैं government से उसका refund ले लूगा refund ले लूगा तो देखो यहाँ पे step देखना when receipt of advance payment receipt जिसका receipt voucher दे दिया गया है और मैंने दोनों event supply भी नहीं किया and मैंने उसका invoice भी नहीं दिया तो मैं उसका refund voucher दोगा इसमे clarification है जो मैंने chart formula ले लिया है supply कर दिया है तो यह case में refund voucher नहीं जाएगा और वो case में GST आएगा जब दोनों चीज़े नहीं होगी मतलब supply भी नहीं किया और invoice भी नहीं दिया तो फिर refund voucher आता है पर आपने supply कर दिया और invoice नहीं भी दिया होगा पर supply कर दिया तो refund voucher नहीं जाएगा मतलब आपको कोई benefit मिलने वाला नहीं invoice is made but no supplies done invoice दे दिया तो refund voucher भी नहीं जाएगा हाँ ये case में आप आगे credit note concept में पढ़ा होगा credit note issue कर सकते हो ये case में आप credit note issue कर सकते हो पर refund voucher नहीं दे सकते हो अगर invoice दे दिया और supply नहीं किया तो refund voucher नहीं जाएगा उसकी credit note जा सकती है third supply is not made and also invoice is not issued दोनों condition supply भी नहीं किया और invoice भी नहीं दिया तो फिर वो refund voucher दोगे और आपने जो advance पे GST दिया है और कि आपने जो advance पे GST दिया है उसका आपको refund government दे देगी और कि ये बहुत अच्छा analysis है कि refund voucher कब जाएगा ये समझा और नहीं समझा बताईए बेटा बोलो फटाफट समझा और नहीं समझा मतलब दोनों event होना जरूरी है refund voucher के लिए आपने supply भी नहीं किया और tax invoice में नहीं दिया समझा और नहीं समझा फटाफट बताओ अब आजाईए आप तिसरे payment voucher payment चालान कहो या payment voucher कहो देखो अब थोड़ा concept को याद रखना supplier है और recipient है और आपका supplier reverse charge में है आपका supplier reverse charge में है RCM में है आपका supplier रेसिपियंट और आपका supplier done sorry बेटा आपका supplier resume रेसिपियंट को tax देना है अब law क्या कहता है अब law यह कहता है यहाँ द्यान से सुनो अगर supplier registered होगा दो option यहाँ पे ठीक है अगर supplier registered है और supplier unregistered है इवन्दो supplier registered होगा लेकिन अगर आपका supplier इवर चार्ज में फिर वो GTA service हो sponsorship service हो, legal service हो, वो body corporate हो, government हो, what is it में भी अगर supplier registered होगा और supplier इवर चार्ज में notified है तो उसका tax तो recipient ही देगा, no doubt recipient ही देगा लेकिन registered होगा तो वो case में supplier tax invoice बनाएगा okay tax invoice supplier बनाएगा, वो अपने tax invoice में RCM में right tick करेगा, वे important है अगर supplier registered है तो tax invoice supplier बनाएगा, RCM पे tick करेगा, GST calculate करेगा, पर वो government को GST नहीं देगा, okay वो tax invoice वो बनाएगा, RCM पे tick करेगा, GST calculate करेगा, और वो उसके invoice पे recipient government को pay करेगा, recipient government को pay करेगा, और जब recipient government को pay करेगा, तो government को 12,000 रुपए GST देगा, और supplier को 1,000,000 रुपए, समझे लो value 1,000,000 रुपए है, value invoice की 1,000,000 रुपए है, और GST 12,000 रुपए है, तो tax invoice supplier ही बनाएगा, लेकिन उसका 12,000 रुपए GST ये देगा, और recipient, सुनना है आपे, recipient जब उसक की वैल्यू देगा किसको supplier को क्योंकि 12,000 गौर्मेंट को दे दिये और एक लाग उसको देना पड़ेगा तो जब वह एक लाग की वैल्यू उसको देगा तो उसका वो payment voucher बनाएगा क्यों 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 क्योंकि आपका time of supply under reverse charge याद किजिए time of supply under reverse charge date of payment to supplier कुछ याद आया या 61th day from the date of issue of invoice whichever is earlier है इसलिए आपका TOS का document क्या तो आपका TS का document payment voucher एक बार फिर से अगर supplier registered है तो tax invoice वो बनाएगा हम government को पे करेंगे उसको पे करेंगे और उसको पे करते देका payment voucher बनाएगई यह प्रोविजिन है payment वाविचर लेकिन अगर supplier under registered है अगर supplier under registered है तो वो case में tax invoice वोन ही बनाएगा हम self invoice बनाएगे हम self tax invoice बनाएगे अगर supplier unregistered है तो recipient self tax invoice बनाएगा उस पे GST देगा self tax invoice तो बनाएगा ही बनाएगा payment voucher भी बनाएगा at the time of payment I repeat, अगर वो unregistered है तो इसको दो formalities है कौन सी दो formalities, tax invoice भी बनाना पड़ेगा, इसे self tax invoice भी कहते है और government को payment भी करना पड़ेगा और supplier को pay करते हैं वक उसको payment voucher भी बनाना पड़ेगा I hope you understood I hope you understood, अब clear हो गया होगा आपको yes or no, yes or no जोर से बलो very good very good मैं तब तक पानी पे लेता हो बताएगे वन लेक बिटा वैल्यू है ना supplier ने मुझे बिल दिया value है एक लाख, GST है बारह हाजार ठीक है reverse charge में इसलिए बारह हाजर का GST मुझे गवर्मेंट को देना है बारह हाजार का GST मुझे गवर्मेंट को देना है और एक लाख उसको देना है बाई बील है ने उसका एक लाख का तो एक लाख जब मैं उसको दूगा तब मुझे एक कवरिंग डॉक्यूमेंट बनाना पड़ेगा जिसे पेमेंट वाउचर कहते है क्योंकि इस पर मेरा TOS है ठीक है तो पेमेंट वाउचर तो आपको वो रेजिस्टर हो या अन्रेजिस्टर हो थोड़ा सिंप्लिफाइ कर देता हूँ पेमेंट वाउचर वो रेजिस्टर हो या अन्रेजिस्टर हो पेमेंट वाउचर तो आपको बनाना ही पड़ते हैं, क्योंकि आप जब पेमेंट करते हो, तब रिवर चार्ज के टी ओए साता है, लेकिन, अगर वो रजिस्टर्ड होगा, तो फिर रिसीपेंट इन्वाइस नहीं बनाएगा, सप्लायर बनाएगा, सप्लायर बनाएगा, औ और अगर वो अन्रिस्टर्ड होगा, तो इस ट्रांजिक्शन का टैस इन्वाइस रिसीपेंट बनाएगा, बस इस से ज़्यादा मैं रिवाइज नहीं कर सकता हूँ, अब आप ध्यान से पढ़ो, ओके, जो भी आपको यहाँ पे पढ़ना है, अब भाई आप आजाओ, क्र ट्रेडिट नोट क्या होता है, देखिए, और यह आप इग्नोर कर देते हो, नहां से सुनना, ट्रेडिट नोट, डेबिट नोट यह एंसली डॉक्यमेंट है, जब भी कुछ गलतिया ओरिजनल इन्वाइस में हो जाती है, तो उस गलती को सुदारने के लिए, ऐसा मतलब GST law कहता है, और कि GST law यह कहता है, कि अब आपने इन्वाइस में कुछ गरबर कर दी, तो ऐसा मत करना कि इन्वाइस फार दिया, फिर नया इन्वाइस दे दिया, यह पुरानी बाते बोल जाओ, एक बार आपने इन्वाइस जनरेट कर दिया, सो कर दिया, that's all, वो GSTR 1 में अप अचिलरी डॉक्यमेंट से ही अजिस की जाएगी, अब क्रडिट नोट और डेबिट नोट क्या, अब देखो, one or more tax invoices for taxable value, और tax charge in that tax invoice is fine to exceed in taxable value, समझ लो, आप मेरे customer हो, एक्जाम्पल की तोर पे, कोई भी एक नाम लेता है, विनायक लेलो, विनायक मेरा customer है, मैं supplier हूँ, इसको मैंने फिछले 8 मैंने में 10 invoice दिये, one or more tax invoice दिये, पर 10 invoice में एक दिया होगा, या एक से ज़्यादा दिया होगा, और वो सारे 10 invoice में मैंने एक गलती कर दी, एक्चुली इसको जो मैंने supply किया, वो 12% GST का था, पर मैंने गलती से 18% GST लगा दिया, याने ज़्यादा tax लगा दिया, taxable value या tax charge, in that tax invoice, जो मैंने इसको 10 invoice दिये थे, उसमें मैंने tax payable ज़्यादा पता दिया, और कि जब मेरे ख्याल में आया, कि और ये तो गलती होगी, मैंने ज़्यादा tax लगा दिया, तो ऐसे situation में, मैं इसको एक credit note दोगा, कि ठीक है यार, तेरे को मैंने 8% GST लगाया, मैंने 8 लगाया, पर कितना लगाना चीए था, 12 लगाना चीए था, यानि ये जो difference आया, 6% का, तो one or more, सभी tax advice की एक ही credit note बनाऊगा, उस credit note में सारे invoice number दे दूगा, और 6% का जो difference आता है, उसको उतना, कि उसके account को credit कर दूँगा, क्योंकि हो मेरा customer था, मैंने debit, तो उसके account को credit करके note दे दूँगा, उसको कहते है credit note, इसका मुझे क्या फायदा होगा, मुझे ये फायदा होगा, कि अगर मैंने credit note दी होगी, 6% के tax की, तो ये credit note जिस month में दी होगी, उस month की output tax liability मेरी कम हो जाती ह मतलब मैं अपने return में दे सकता हूँ कि मैंने इतने amount की credit note customer को भीजी है, तो customer को अगर मैंने credit note भीजी होगी, तो मुझे उतना tax कम पे करना पड़ता है उस month में, जैसे आपको value of supply में discount याद आ रहा होगा, post supply discount होगा, post supply discount होगा, तो मुझे उसकी credit note भीजनी पड़ती है, recipient को उसका ITC reverse करना पड़ता है, अगर लिया होगा तो, और मैंने जो credit note भीजी, क्योंकि मैंने value ज्यादा लगा दी ती, अब कम करना है, तो वो situation में मुझे उसका benefit मिल जाता है, तो दो बाते समझो, यहाँ पे अगर आपने original invoice में value ज्यादा लगा दी, या आपने original invoice में rate ज्या इस मन्त में credit note issue की, उस मन्त में आप tax के adjustment ले सकते हो, पहली case होई, दूसरा आप credit note का भी issue कर सकते हो, when goods are supplied or returned by recipient, मतलब goods आपने जो supply किया है, वो goods sales return हो गया, सुनो, सुनो, sales return हो गया, तो वो case में, अगर बेचावा goods वापस आ जाता है, या service आपने invoice generate कर दिया, और invoice generate करने क बाद service provide ही नहीं हुई, तो वो case में, आप credit note issue कर सकते हो, या goods supplied are found in deficient quantity, मतलब आपने invoice 1000 quantity का बनाया, पर पहुची 950 quantity, 50 quantity पहुची नहीं, तो 50 quantity का मैं credit note issue कर दूगा, अगर credit note issue कर देता हो, तो उतना, ओके यहाँ पे मुझे GST का adjustment मिल जाता है, और customer को उतना पैसा कम हो जा नेक्स हम बात करते हैं यहाँ पर time limit, time limit of issue of credit note, तो credit note से यहाँ पर आप अपनी output tax liability कम करते हो, I repeat, credit note issue करने से आप अपनी, okay, credit note क्यों issue होती है, आपको लिखना है तो लिख सकते हो, it reduces, it reduces output tax liability, output tax liability, क्योंकि आपको adjustment मिलती है, आपको output tax liability से, तो government कहती है, जो, okay, आप financial year की credit note, same financial year में issue करो, अगर कई कोई reason से, आपने, वो financial year में, invoice related credit note issue नहीं किया, तो आप अगले साल के, 30th day of November, सुनिएगा, credit note का time limit, 30th day of November, और date of filing annual return, whichever is earlier, दिखो, पहले जो था, या September end था, लेकिन अब जो date है, current date जो है, आपको time limit लिखना है, यापे 30th day of November तक, आप अगले साल के credit note issue कर सकते हो, मतलब बेटा, जैसे ITC लिएने की time limit, वो भी 30th November कर दी गई है, credit note, जिससे आपका output tax कम होता है, तीन cases में, आपने taxable value ज़्यादा लगा दी, tax rate ज़्यादा लगा दी है, sales return होगे, और goods found in deficient quantity होगा, और आपको उसकी credit note बेजनी है, और अपनी output tax liability कम करनी है, तो वो situation में, आपने अगर same financial year में credit note नहीं दी होगी, तो आप अगले financial year के 30 November तक भी, आप credit note दे सकते हो, और date of filing annual return, तो यह date यहाँ पे 30 November आपको याद रखना है, यहाँ पे, next लेते हैं बेटा debit note, next लेते हैं debit note, debit note कभ इशू की जाती है, कि आपने, debit note एक ही case में इशू की जाती है, और वो है कि आपने value कम लगा दी, बाद में पतर चला कि अरे यार, मैंने तो इससे warranty charges लिये ही नहीं, मैंने तो packing charges लिये ही नहीं, मैंने कोई extra charges लेने हैं, और जो extra charges मैंने नहीं लिये, या फिर आपने tax rate 18% लगाना था, लेकिन आपने 20 लगा दिया, आपने कम लगा दिया, तो customer को मैंने debit किया है, कम amount से, और मुझे extra debit करना है, तो अगर मुझे extra debit करना है, तो उसकी जाती है debit note, and a taxable value or tax charge in that tax invoice is found to be less, मैंने जब invoice दिये, तो मैंने value कम बता दियोगी, या rate कम बता दियोगी, तो फिर उसका debit note जाएगा, debit note supplementary invoice है, और debit note वो return में बताना पड़ेगा, और debit note का time limit नहीं है, debit note मैं कभी भी issue कर सकता हूँ, 2 साल वाद, 3 साल वाद, क्योंकि debit note से government को revenue मिलता है क्योंकि मैं कुछ extra value लगा रहा हूँ, तो government का GST बढ़ेगा, इसलिए government ने debit note को time limit नहीं रखा है, लेकिन credit note को time limit रखा है, क्योंकि credit note में government को adjustment करनी पड़ती है, आपका tax कम करना पड़ता है, इसलिए credit note अगर supplier issue कर रहा होगा, तो अगले साल के September end, सुनना, अगले साल के September end या date of filing, annual return, which ever is earlier, चलिए, तो यह दिखा है, आपने debit note, credit note, अब कुछ special cases में tax invoice कैसे होने चाहे, बैंकिंग इंशुरंस कमपनी होगी, तो बैंकिंग इंशुरंस कमपनी NBFC होगा, तो आपने invoice में serial number नहीं भी लिखा तो चलेगा, बैंकिंग कमपनी के case में, और address नहीं भी लिखा तो भी चलेगा, बाकी सारी details आपको दिरी पड़ेगी, और document में भी issued और made available physically और electronically, ओके physically और electronically, ये वाला point MCQ के लिए पढ़ के जाना, अगर बैंकिंग और NBFC होगा, तो वो case में, a sale supplier में issue consolidated tax invoice or any other document in lieu, thereof by whatever the name called, ओके for supply of service में during the month, at the end of the month, समझ लो बैंकिंग सर्व लगाता हूँ, तो आज मैंने bank charges लगाया, कल लगाया, परसो लगाया, ओके अलग-अलग DDK bank charges लगाया, चेक के bank charges लगाया, तो इसका एक एक invoice ना देते हुए, उस customer को month end में पूरा एक साथ invoice दिया तो भी चलेगा, MCQ के लिए important है, month end में आपने पूरा invoice दिया तो भी एक एक invoice ना देते हुए, bank को ये special benefit है, passenger transport service होगी, तो आपका ticket ही invoice माना जाएगा, और उस ticket में serial number और address नहीं भी लिखा तो भी चलेगा, cinematographic film होगी, तो आपका ticket ही invoice माना जाएगा, okay, चलिए, और rule 55 चलान, important, okay, कौन सी ऐसी cases है, जहाँ rule 55 चलान बनती है, एक तो आपने liquid gas supply किया, तो rule 55 चलान बनेगी, job work के case में चलान बनेगी, rule 55 की, और transportation of goods for reason than other than supply, आपको याद है, जहाँ supply नहीं है, पर goods more हो रहा है, मेरी ब्रांच को जा रहा है, मेरी ब्रांच को जा रहा है, तो rule 55 चलान बनेगी, और such other cases as notified by the government, तो इस तरह से, okay, यहाँ प यहाँ पर यह discussion देखा, तो हमारा chapter in होता है, और हमारा कौन से chapter in होता है, in voice, yes or no, अच्छे से समझा आपको, बोलियो फटापट, फटाफट बोलियो, अच्छे समझा, अभी भी कुछ student ने attendance नहीं लगाया है, सब सब response करो, आच्छे समझ करो, लगी में रापको, अच्छे समझा ओको, जाओफ़रों। झापको, इस बनाले हैं, सबस्या चाफ़रों। करोछि Şimdi मेंधितस दो ऌो झामितस, अच्छे समझे से जया, सबस्बस्यानी है, सबस्या है, समया सबस् говорить झाल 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 झाल